आज है सावन का तीसरा सोमवार और महादेव के भक्त पूरी श्रद्धा से उन्हें खुश करने के लिए जल, पुष्प, बेलपत्र और अलग-अलग चीजें उन पर अर्पित कर रहे हैं ताकि उनका आशीर्वाद पा सकें। आखिरी sawanspecial के दो एपिसोड्स में हम आपको लेके गए थे महादेव से जुड़े दो अलग सफर पर, तो चलिए आज फिर से चलते हैं एक और सफर पर। वैसे तो महादेव के कई रूप हैं, लेकिन आज हम उन्हीं में से पांच मुख्य रूप के बारे में जानेंगे जो कि पौराणिक समय से बहुत ही विशेष मान्यता रखते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है नक्षत्र और आप देख रहे हैं ABP Live Podcast। शुरू करते हैं फिर आज का ये वीडियो और जान लेते हैं महादेव के पहले रूप के बारे में जो दुनिया भर में जाना जाता है अर्धनारीश्वर के नाम से। अर्धनारीश्वर रूप भगवान शिव का एक अत्यंत महत्वपूर्ण और रहस्यमयी रूप है, जिसमें भगवान शिव के शरीर का आधा हिस्सा पुरुष के रूप में है और आधा हिस्सा स्त्री के रूप में। ये रूप सृष्टि के निर्माण और संचालन में पुरुष और स्त्री दोनों शक्तियों को समानता और महत्व को दर्शाता है, जिसमें शिव और पार्वती जी दोनों ही मुख्य भूमिका निभाते हैं। ये रूप हमें सिखाता है कि जीवन में संतुलन कितना जरूरी है, जिसमें पुरुष और स्त्री दोनों ही जीव इसलिए आवश्यक माने जाते हैं। बढ़ते हैं सफर में आगे और बात करते हैं महादेव के अगले रूप के बारे में, जिसे सब आदि योगी रूप के नाम से जानते हैं। आदि योगी भगवान शिव का एक महत्वपूर्ण रूप है, जिसका अर्थ है पहला योगी या फिर प्रथम गुरु, जो योग विज्ञान के जनक माने जाते हैं। शिव के आदि योगी रूप को लोग मूल सिद्धांतों का उद्गम माना जाता है, जिन्हें योग का एक विज्ञान के रूप में स्थापित किया गया है। उन्होंने अपने ज्ञान को सात ऋषियों को दिया था, जिन्होंने इसे आगे बढ़ाया। आदि योगी रूप में भगवान शिव के जीवन ने हमें सिखाया है कि जीवन के उद्देश्य का केवल भौतिक सुख नहीं, बल्कि आंतरिक शांति भी जरूरी है। बढ़ते हैं सफर में आगे और बात करते हैं भगवान शिव के उस रूप के बारे में जो नृत्य यानी डांस फॉर्म में बहुत जाना जाता है। मैं बात कर रहा हूं नृत्य रूप में नटराज के बारे में, जिसे उनका रूप काफी आकर्षक लगता है। यह रूप उनका एक दिव्य नृत्यक के रूप में दर्शाता है। नटराज का नृत्य में सृष्टि, पालन और संहार के चक्र का प्रतिनिधित्व होता है। शिव जी का ये नटराज रूप बहुत सारे तत्वों को मिलाकर बनता है, जिसमें पहला है अग्नि की ज्वाला, जो कि अज्ञान और मोह को नष्ट करती है। दूसरा है डमरू, जो कि सृष्टि की ध्वनि का प्रतीक है। तीसरा है अभय मुद्रा, जो कि भक्तों को भय से मुक्त करने का वचन देता है। और अंत में आता है नंदी जी का, जो कि शिव के वाहन के रूप में नटराज रूप के आधार बनते हैं।
बढ़ते हैं सफर में आगे और बात करते हैं भगवान शिव के अगले रूप के बारे में, जो दुनिया में काल भैरव के रूप में जाना जाता है। अक्सर आपने देखा होगा कि जहां-जहां भगवान शिव के ज्योतिर्लिंग हैं, उसी के कुछ दूरी पर काल भैरव का मंदिर भी जरूर होगा। ये आपने काशी विश्वनाथ और उज्जैन जैसी जगहों पर देखा होगा। और ऐसा कहा जाता है कि काल भैरव शहर के कोतवाल की तरह काम करते हैं। काल भैरव भगवान शिव का एक अतिशय उग्र और तांत्रिक रूप है और समय के साथ साथ ये देव भी माने जाते हैं। कहते हैं भगवान शिव के इस काल भैरव रूप के बहुत से महत्व हैं, जिसमें से पहला है समय का देवता। काल भैरव समय के नियंत्रक माने जाते हैं, जो कि जीवन और मृत्यु के चक्र को नियंत्रित करते हैं। दूसरा है संहारक रूप, जिसमें वो संहारक शक्ति और प्रतिनिधित्व करते हैं। और आखिरी आता है रक्षाकर्ता, जिसमें वो उग्र रूप के साथ साथ भक्तों की रक्षा भी किया करते हैं। काल भैरव की पूजा विशेष रूप से तांत्रिक परंपरा में की जाती है और उनकी पूजा करने से भय, शत्रुओं की रक्षा और धन संपत्ति का कृपा बरकरार रहती है। बढ़ते हैं सफर में आगे और बात करते हैं आज के सफर में शिव के आखिरी रूप के बारे में, जो दुनिया भर में जाना जाता है भूतेश्वर नाम से। भूतेश्वर रूप महादेव का एक अत्यंत प्रभावशाली और रहस्यमयी रूप है, जिसमें भगवान शिव को भूतों और पिशाचों के स्वामी के रूप में दर्शाया जाता है। ये रूप उनके तंत्र और काल के देवता के रूप में उनकी शक्ति को प्रदर्शित करता है। भगवान शिव के इस भूतेश्वर रूप के भी बहुत से महत्व हैं, जिसमें से पहला है काल के स्वामी। भगवान शिव काल के देवता हैं और भूत प्रेत आदि काल से संबंधित प्राणी माने जाते हैं। इस रूप में वो काल पर नियंत्रण रखते हैं। दूसरा है तंत्रों के अधिपति। तंत्र शास्त्र में भगवान शिव के विशेष महत्व हैं और भूतेश्वर रूप में वो इन तंत्र शक्तियों की आराधना को देवता माने जाते हैं। अब जरा आपको बता दें कि इस भूतेश्वर रूप में क्या विशेष है भगवान शिव के अंदर। तो इस समय उनका रूप विभत्स होता है, यानी काफी भयानक होता है, जिसमें उनकी तीसरी नेत्र ने असीम शक्ति प्रवाह होती है। साथ ही साथ इस रूप में उनके गले में सांपों की लिपटी माला भी दिखाई देती है और उनका निवास इस समय शमशान में होता है। तो ये था आज का सफर, हमने बात करी महादेव के पांच रूपों के बारे में। अब जल्दी मिलेंगे आपसे एक और सफर के साथ, तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें और सब्सक्राइब करें ABP Live Podcast को। धन्यवाद।